नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वक्ता। दिल्ली का शराब घोटाला कम चर्चा में था, जो केजरीवाल सरकार ने पंजाब में भी शराब घोटाला कर दिया और जिसकी गवाही खुद Shiromani Akali Dal के अध्यक्ष सुखबीर सिंह बादल और बाकी की विपक्षी पार्टियां दे रही हैं। दिल्ली की शराब नीति को पंजाब में लागू करके मान सरकार ने 500 करोड़ का घोटाला किया और जो पैसा आया उसका यूज अब ये लोग 2024 के चुनावों में करेंगे। मोटा घोटाला करने के मामले में अब केजरीवाल के खिलाफ सुखबीर बादल ने गवर्नर से मुलाकात की और CBI ED की जांच की मांग की है। बड़ा सवाल कि क्या केजरीवाल अब पंजाब में भी वैसे ही नपेंगे जैसे दिल्ली में नप रहे हैं। इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, जैसा घोटाला शराब का दिल्ली में हुआ वैसा ही ठीक घोटाला पंजाब में भी हुआ है, तो क्या डबल बेईमानी का डबल कार्रवाई होगी?
देखिए भाई, एक बात तो कहना पड़ेगा, ये व्यक्ति जो खुद को कट्टर ईमानदार बताता है,
हम्म।
कट्टर बेईमान है ये।
जी।
और आपने जितना स्ट्रेस देके कहा कि क्या दिल्ली के तरह ही वहां भी चल रहा है, तो बिल्कुल चल रहा है। क्यों? क्योंकि वहां जो पंजाब में भी जो नीति बनाई गई
जी।
वही लोग बना रहे हैं जो दिल्ली में बना रहे हैं।
हम्म।
सब कुछ केजरीवाल ने अपने हिसाब से बिल्कुल सही किया, एक गलती हो गई, एक गलती हो गई। केजरीवाल को यह लगा था कि वो दिल्ली में पकड़ा नहीं जाएगा,
जी।
और दिल्ली में जब ये CBI ने खंगाला, एफआईआर दर्ज की और जो आरोपियों की लिस्ट आई तो मालूम चला कि जो होलसेल के जो मेन लाइसेंसी है एल वन, जिसके नाम से यहां पे पर्चा कटा हुआ है, मतलब एफआईआर में दर्ज है, उसको ही वहां पंजाब में भी दे दिया गया।
जी। जी।
दोस्ती में गड़बड़ी हो गई। ये तो ये सोच रहा था कि भाई हमको कौन पकड़ेगा, हमने तो मीडिया वालों को पैसा दे रखा है, कट्टर ईमानदार का सर्टिफिकेट हमने जारी कर दिया, तो जो मनमानी करना है वहां प्रचंड बहुमत, यहां प्रचंड बहुमत, कौन क्या बिगाड़ेगा।
जी।
वहां तो हमारी सरकार भी है, पुलिस भी है। दिल्ली में तो पुलिस भी नहीं है, लेकिन वहां तो पुलिस भी है, एसीबी भी है, विजिलेंस भी है, सब कुछ मेरा।
तो अपने दोस्त को उसने वहां भी जगह दे दी। अब जब वो नाम आया सोलह तो सुगबुगाहट समझ में आए, भाई पंजाब के लोग भी बोले कि भाई अरे ये आदमी तो यहां भी है। और उसके बाद जैसे जैसे घोटाले की परत खुलते गई तो ये पता चला कि अरे जिस तरह से दिल्ली में घोटाला हो रहा था, यही घोटाले का प्लान जो है वो पंजाब में।
पंजाब में भी।
एक बेसिक चीज समझ लीजिए, this is once and for all, कि जो शराब का जो पूरा सरकारी व्यवस्था है,
हम्म।
ज्यादातर राज्यों में डिस्ट्रीब्यूशन का काम, शॉप, ये सरकार के जरिए होता है।
जी। बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि इसमें बहुत सारा टैक्स जमा होता है।
जी।
अभी जैसे पुरानी नीति जो थी, चल रही थी दिल्ली के अंदर में, उसमें साढ़े तीन सौ रुपए के आसपास, माने पाँच सौ साठ सत्तर की बॉटल अगर कीमत है तो साढ़े तीन सौ के आसपास क्या आ रहा है, टैक्स आ रहा है किसके पास?
हम्म।
राज्य सरकार के पास।
जी।
मतलब खजाना भर जाता है एक्साइज टैक्स से।
हम्म।
इसलिए राज्यों में जहां जैसे बिहार में क्रिटिसिज्म है कि भाई बिहार के पास पैसा नहीं, क्यों नहीं शराब आपने बंद कर दिया, पैसे आ नहीं रहे, तो सैलरी वैलरी देने के लिए बहुत सारी दिक्कतें हो जाती है।
जी।
और सरकार के पास पैसा आएगा तभी तो बाकी सारे काम होंगे।
हम्म।
अब केजरीवाल ने क्या किया? केजरीवाल ने इसको प्राइवेटाइज कर दिया। अब ये समझिए क्या-क्या गलतियां हैं, जो सिस्टम जो चलता है उसमें क्या होता है। दो बातें समझने की है।
जी।
पहला चीज ये कि जो शराब कंपनी से लेकर के आपके पास तक जो पहुंचता है, उसमें तीन अलग-अलग किस्म के लोग हैं जिनको अलग-अलग तरीके का लाइसेंस मिलता है।
जी। जी। हम्म।
एक दुकान जो खोलता है उसके लिए लाइसेंसिंग अलग प्रोसेस है।
जी।
दूसरा जो डिस्ट्रीब्यूशन का काम करता है, मतलब शराब कंपनी से दुकान तक पहुंचाने का काम, वो एल वन कहलाता है, होलसेलर कहलाता है।
हम्म।
ये अलग किस्म के लोग होते हैं। जो होलसेलर होगा वो बेचेगा नहीं, वो रिटेल शॉप में नहीं बेच सकता, वो रिटेल दुकान नहीं खोल सकता।
हम्म।
और एक जो है शराब बनाने वाली कंपनियां।
जी।
अब हिंदुस्तान का कानून ये है कि जो मैन्युफैक्चरर होगा वो होलसेलर नहीं होगा, जो होलसेलर होगा वो ना मैन्युफैक्चरर होगा और ना ही रिटेल शॉप वाला होगा, और जो रिटेल वाले होंगे वो ना होलसेल में जाएंगे ना वो मैन्युफैक्चरर होंगे।
हम्म। जी।
मतलब ये तीनों कैटेगरी अलग-अलग है। अगर कोई सरकार एक ही व्यक्ति को दो तरह का लाइसेंस या तीनों तरह का लाइसेंस दे देती है तो वो कानूनन क्या हुआ, वो जुर्म हो गया।
जी।
सरकार इसी में नप रही है, बेसिक चीज समझ लीजिए।
हम्म।
तो एक Kejriwal ने यह काम तो किया ही, दिल्ली में भी किया और पंजाब में भी इसने कर दिया।
जी।
अब दो तरीके से टैक्स कलेक्शन का व्यवस्था, Kejriwal थोड़ा ज्यादा चालू चतुर, माल कैसे खाया जाए, भाई इनकम टैक्स ऑफिसर कहता है ना तो दिमाग वैसे ही चलता है।
हम्म। जी।
आपने क्या किया कि आपने नई नीति बनाई। पहले क्या होता था कि पर बॉटल एक्साइज ड्यूटी आप ले रहे हैं, मैंने जितना बिकेगा साढ़े तीन सौ रुपया फुल बोतल का सरकार के पास आ गया, ठीक।
जी।
अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने कह दिया कि भाई हम ये सिस्टम नहीं लगाएंगे।
जी।
पहले क्या था, पचास लाख एक करोड़ में लाइसेंस आपको मिल जाता था, तो छोटे-छोटे लोग भी ले ले रहे हैं,
जी।
दुकान अपना खोल लिया, वो जो उनके पास शॉप है सब कुछ है वो आपने कर लिया, और जितनी बिक्री हो रही है उसका हिसाब किताब उस हिसाब से टैक्स आपके पास आ रहा है, ठीक। इन्होंने क्या किया, Kejriwal देखिए शातिर दिमाग,
हम्म।
ये कट्टर बेईमान व्यक्ति का क्या तरीका है दिमाग लगाने का। इसने कह दिया भाई ऐसा है कि लाइसेंस तो हम देंगे, लेकिन हम तीस करोड़ पहले जमा करवाएंगे।
जी।
तीस करोड़ रुपए जमा कर दो पहले, तब लाइसेंस मिलेगा।
जी।
तो फिर क्या हुआ, इसमें क्या होता है, इसमें होगा ये कि जो छोटे दुकानदार हैं, छोटे लाइसेंसी हैं, जो अब तक ट्रेडिशनल तरीके से कर रहे थे, वो कहां से लाएंगे तीस करोड़?
जी।
तो वो क्या हुए, उससे वो बाहर हो गए। तो जो मैन्युफैक्चरर है वो तीस करोड़ रुपया दे रहा है, उसको एल वन भी मिल जा रहा है, और वो अपने चेले चपाटी से दुकान भी खुलवा दे रहा है।
और नई पॉलिसी में आपने इतना करोड़ बढ़ा दिया तो लाइसेंस में ही पैसे बहुत ज्यादा आ गए, तो बताना चालू कर दिया कि देखिए कितना फायदा हुआ है। शुरुआत में आपने कह दिया लाइसेंस के बंटवारे में ही इतना पैसा फायदा हो रहा है, इसलिए केजरीवाल वगैरह सब लोग कह रहे थे भाई फायदा हो रहा है, फायदा हो रहा है। अब खेल यहां से शुरू होता है
हम्म।
और आपने क्या किया, एक्साइज ड्यूटी जो पर बॉटल जो साढ़े तीन सौ रुपया मिल रहा था वो आपके पास अब आ रहा है ग्यारह रुपया, पंद्रह रुपया। आपने एक्साइज ड्यूटी खत्म कर दी और जो मुनाफा सरकार को पहले होता था वो मुनाफा आपने ट्रांसफर कर दिया किसको, जिसको आप लाइसेंस दे रहे हो।
जी।
लाइसेंस किसको दे रहे हो? अपने मित्रों को।
जी।
आपने कह दिया कि हम ये रोज रोज का झंझट क्यों पाले, एक बार में तीस करोड़ दे दो, तो जो ट्रेडिशनल बिजनेस था उसके पूरे स्ट्रक्चर को आपने खत्म कर दिया, बड़े-बड़े पूंजीपतियों को आपने इन कराया और वो आपके मित्र थे, वो पूरी तरीके से जान रहे कि ये कैलकुलेटेड है कि कितना बॉटल बिकता है, कितना क्या होता है।
हम्म।
तो ये जो तीस करोड़ रुपया ओवर द टॉप लाइसेंस लेने के लिए आपने दिया और उसके एवज में आप पाँच सौ करोड़ कमा रहे हो।
जी।
अब नियम ही आपने ऐसा बना दिया कि छोटे खिलाड़ी उसमें आ ही नहीं सकते, उतनी पूंजी ही नहीं होगी।
जी।
तो ये घोटाला करने का सोफिस्टिकेटेड तरीका, पढ़े लिखे लोग ऐसे ही घोटाला करते हैं, वो घूस नहीं मांगते, वो कानून में ही थोड़ा सा बदलाव कर दिया और खेल चालू।
जी। तो डॉक्टर साहब, ये 500 करोड़ के घोटाले में अब ED और CBI की जब एंट्री होगी तो केजरीवाल के राजनीतिक करियर पर कुछ असर नहीं पड़ेगा?
अब देखिए, आपने, मैंने तो जनरल रूल बताया, आपने पाँच सौ करोड़ की बात की तो पंजाब में भी यही काम कर दिया।
हम्म। जी।
तो वो जो पाँच परसेंट दो परसेंट जो एल वन लाइसेंसी के ऊपर से पहले जो टैक्स उनको दिया जाता था बेनिफिट, उसको वहां बढ़ा करके दस परसेंट कर दिया।
हम्म।
वहां बड़ा राज्य है ना, और पंजाब में शराब थोड़ा ज्यादा लोग पीते हैं,
जी।
तो ज्यादा बिक्री होगी, ज्यादा बिक्री बेचने वाले को ज्यादा फायदा और सरकार को नुकसान। और ये जो पैसा जो है वो क्विड प्रो को कि आपके जो, जो शराब मा, माफिया है उससे आपकी दोस्ती, आपकी अंडरस्टैंडिंग है कि इतना बिक रहा है, इतना ये है, इतना फंडिंग करते रहो।
हम्म। जी।
इसी शराब के दिल्ली में लूटे हुए पैसे से तो पंजाब का चुनाव लड़ा, नहीं तो ये तो कटोरा लेकर के घूमता रहता था कि मेरे पास पैसे नहीं है, चंदा दो, चंदा दो, चंदा दो।
जी।
जब से शराब नीति लाया है, चुनाव जहां होता है कभी चंदा मांगते हुए आपने देखा नहीं देखा।
अब ये सारा सिस्टम तो कर दिया इसने, लेकिन भरोसा किस पे करें कि लाइसेंस हम दे दें और लाइसेंस लेने के बाद हमको पैसा मेरा कट नहीं पहुंचा है तो क्या होगा?
जी।
तो आप क्या करेंगे? वैसे लोगों को देंगे जो आपके भरोसेमंद हो, जो दिल्ली में आपको सबसे बढ़िया सर्विस दे रहा था, सूटकेस में पैसे पहुंचा रहा था, पंजाब में डिलीवर कर रहा था, देहरादून में डिलीवर कर रहा था, गोवा में डिलीवर कर रहा था, वैसे निकटतम मित्रों को आप लाइसेंस दे दोगे तो पंजाब में आपने दे दिया।
हम्म। हम्म। जी।
अब जब एफआईआर में नाम आया तो उधर भी घोटाला हो गया। ये गलती इनसे हो गई, अगर वो पंजाब के ही लोगों को दिया होता, दो लोगों को सिर्फ एल वन लाइसेंसिंग दिया गया पूरे राज्य में।
जी।
आप ये देखिए किस स्तर का घोटाला है ये।
हम्म।
ये पूरा का पूरा, अभी ये जो आम आदमी पार्टी इतना झल्ला रही है ना, इतना जो नर्वस नजर आ रही है, क्यों?
जी। हम्म।
ये सारी पोल पट्टी खुल गई।
जी।
पोल पट्टी इसलिए खुल गई कि अब कहां से पैसा लाएगा, चुनाव लड़ने के लिए पैसे चाहिए होते हैं। तो पंजाब में क्या हुआ? पंजाब में आपने पूरे इतने बड़े राज्य में दो व्यक्ति को आपने दिया, एक जिसका नाम एफआईआर के अंदर और दूसरा एक और दिल्ली की फैमिली है।
जी।
भाई पंजाब के लोगों ने तो विरोध करना ही है। पंजाब में कोई आदमी आपको मिला नहीं डिस्ट्रीब्यूशन के लायक। पंजाब में पहले सौ के आसपास लाइसेंसी होते थे, खत्म कर दिया, सब बेरोजगार हो गए और वही धंधा वही सब कुछ। तो ये जब खुलासा इधर हुआ तो वहां भी पंजाब में भी ये समझ में आने लग गया। अब वहां पे गवर्नर साहब हैं, डिमांड की गई है, भाई इंसाफ क्या कहता है, अगर क्राइम दिल्ली में हुआ है और उस पे इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, सिमिलर क्राइम पंजाब में हुआ है तो वहां भी तो इन्वेस्टिगेशन होगा।
जी। जी।
और इन्वेस्टिगेशन के दायरे में क्या आएगा? आएगा ये कि ये जो मीटिंग्स हो रही थी वही होटल में बैठ के,
जी।
और पंजाब के एक्साइज डिपार्टमेंट के बड़े-बड़े अधिकारी मनीष सिसोदिया से मिलने के लिए दिल्ली में बैठक करते थे। ये पंजाब में जो सरकार बनी है, पंजाब के लोगों ने जो चुनी है, वो कोई कठपुतली है? पंजाबियों को सरकार चलाने नहीं आती। जो ये हरियाणा और यूपी वाला बताएगा कि सरकार कैसे चलती है। भाई मनीष सिसोदिया तो यूपी का है, पिलखुआ घर है इसका, केजरीवाल तो हिसार का है।
जी।
तो पंजाब में लोग नीति अपने से नहीं बना सकते।
तो ये लोग पहुंच गए, ये लोग कह रहे हैं कि ये, ये होना चाहिए। और जो खबर आ रही है कि पंजाब में भी जो घोटाला हुआ है वो कम से कम 500 करोड़ का हुआ है और ये जो नुकसान सरकार को हो रहा है इस नीति की वजह से, इसमें एक क्विड प्रो को नजर आ रहा है, मतलब गिव एंड टेक का सिस्टम नजर आ रहा है कि सरकार को घाटा पहुंचाकर आम आदमी पार्टी केजरीवाल अपने पॉकेट को गर्म कर रहा है, पैसे इकट्ठा कर रहा है ताकि वो 2024 का चुनाव लड़ सके, उसके लिए पैसे इकट्ठा कर रहा है।
जी।
तो इस पे तो जांच होगी और जांच जैसे हुई तो ये तो किस तरीके से यू टर्न लिया
जी।
दिल्ली में तुरंत इसने पॉलिसी वापस ले ली और आज से ही वो पुरानी पॉलिसी फिर से लागू हो रही है।
जी।
तो वैसे ही पंजाब में भी करेगा। तो दो चीजें होंगी। आपने जो सवाल किया कि क्या पॉलिटिकल करियर के ऊपर कोई असर पड़ेगा, बिल्कुल पड़ेगा। एक इमेज, जो एक हम भ्रष्टाचार खत्म करने वाले, ये वो, वो तो वैसे ही नाले में चला गया है ये इमेज, तो वो एक इमेज के ऊपर एक और डेंट भ्रष्टाचारी के रूप में जाना जाएगा।
हम्म। जी। जी।
ये लोग लालू यादव है ना, जो भ्रष्टाचारी जो लीडर्स हैं, उनके कैटेगरी में केजरीवाल का भी नाम जोड़ा जाएगा। तो वो एक, और दूसरा कि जो चोरी पकड़ी गई है तो अब पैसा इकट्ठा नहीं कर सकेगा, तो 2024 में चुनाव कैसे लड़ेगा?
जी।
ये बड़ी दिक्कत केजरीवाल की है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
यानी कि केजरीवाल दिल्ली की जनता का पैसा लूटने के बाद पंजाब में भी पहुंच गए और पंजाब की जनता को भी लूट लिया और लूटने का तौर तरीका भी एक ही तरीके का रखा। केजरीवाल सरकार और उसके मंत्रियों ने अपनी जेबें भरने के चक्कर में पंजाब की मान सरकार को भी अब पूरी तरह से फंसा दिया है, क्योंकि केजरीवाल वैसे भी लीगल और ऑफिशियल किसी भी फाइल पर साइन नहीं करते हैं, तो मान सरकार का फंसना तय है। साथ ही ED और CBI ने अगर मामले की जांच हाथ में ले ली तो केजरीवाल का गुजरात में सरकार बनाने का सपना चकनाचूर होता दिख रहा है। फिर किसी और मुद्दे के साथ हाजिर होंगे, बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।